Hello, welcome back to our youtube channel which is Success With Sourav. एक बार फिर से आप सबों का स्वागत है आपके अपने चैनल Success With Sourav पे। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा आप सब जानते हैं, लास्ट क्लास में हमने class 6 के NCERT बुक के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 6 को आधा पढ़ लिया था। आधा बचा भाग आज पढ़ेंगे और एक एक पॉइंट को समझते हुए चैप्टर को समाप्त करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के हम अपने फर्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। जैसा आप देख पा रहे हैं, आज का हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वह है Vyakaranvid Panini. पाणिनि नाम के एक व्याकरणविद थे, उन्हीं के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। क्या बताया गया है उसको देखते हैं। यहाँ जो फर्स्ट पॉइंट लिखा गया है वह है पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की। पाणिनि नाम के जो व्याकरणविद थे उन्होंने किस भाषा के व्याकरण की रचना की थी? तो संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की थी। इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आपका बनता है एग्जाम में, ठीक है। आगे है, इन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। आप हिंदी भाषा में अगर बात किया जाए तो स्वर तथा व्यंजन आप अच्छे से जानते होंगे। उसी प्रकार संस्कृत में भी स्वर तथा व्यंजन होते हैं और उन स्वर तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर, विशेष स्थान पर रखकर इन्होंने सूत्र बनाए, फॉर्मूला का निर्माण किया। क्लियर। आगे है, ये सूत्र बीजगणित के सूत्रों से मिलते जुलते हैं। मैथ्स में आप लोग बीजगणित जानते होंगे, जिसको इंग्लिश में अलजेब्रा कहा जाता है, और उसमें जो फॉर्मूले हैं उन फॉर्मूलों से मिलते जुलते किसके फॉर्मूले हैं? तो पाणिनि के द्वारा, अ, संस्कृत भाषा के व्याकरण के निर्माण में जो फॉर्मूले बनाए गए वह किससे मिलते जुलते हैं? तो गणित के अलजेब्रा के फॉर्मूले से मिलते जुलते हैं। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट है, इनका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्रों के रूप में लिखे। संस्कृत जो भाषा है उसके प्रयोग करने के जो नियम हैं, जो कि उन्होंने नाम क्या दिया, छोटे-छोटे सूत्र थे इसलिए लघु सूत्र बोल दिए, तो उन लघु सूत्रों के रूप में, अ, निर्माण किया। और उनकी संख्या कितनी थी, तो यहाँ बताया गया है कि लगभग 3000 उनकी संख्या थी। क्लियर। एक ओवरव्यू अगर आप देखें तो ओवरव्यू यहाँ से आप इंपॉर्टेंट चीज क्या निकाल सकते हैं, आप यहाँ से याद रखेंगे कि संस्कृत भाषा के व्याकरण का जो निर्माण कौन किया था, तो पाणिनि नाम के व्याकरणविद ने किया था। क्लियर। चलिए, तो आपके इस, अ, टॉपिक में इतना ही पॉइंट्स दिया गया है। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग अब देखते हैं कि उसमें क्या कहा गया है। नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है जैन धर्म के बारे में। हमने अब तक बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ा, बुद्ध के बारे में जाना, अब हम लोग यहाँ जैन धर्म के बारे में पढ़ेंगे, महावीर स्वामी के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो जो आपका जैन धर्म का टॉपिक है, इसमें जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वह है लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के 24वें तथा अंतिम तीर्थंकर वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। यहाँ कहा गया कि आज से लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर, जो कि अंतिम तीर्थंकर थे, कौन थे? तो महावीर स्वामी थे। उन्हें वर्धमान महावीर के भी नाम से जाना जाता है। तो उन्होंने क्या किया, लगभग 2500 वर्ष पूर्व अपने विचारों का प्रसार करना स्टार्ट किया। आगे है, वह वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। महावीर स्वामी किस संघ के थे? तो वज्जी संघ के थे और लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। इसको ध्यान में रखेंगे आप लोग। आगे है, तीस वर्ष की आयु में इन्होंने घर छोड़ दिया तथा जंगल में रहने लगे। इन्होंने क्या किया, अब लगभग तीस वर्ष की अपनी आयु में अपने घर के सुख सुविधाओं को छोड़कर जंगल में चले गए और वहीं पे रहने लगे। बारह वर्ष तक जंगलों में उन्होंने एकाकी जीवन व्यतीत किया। इसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ और लगभग बारह वर्षों तक जंगलों में उन्होंने एकाकी जीवन का मतलब एकांत जीवन, अकेला जीवन बिताया और उसके बाद जाकर उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। आगे है, इनकी शिक्षा सरल थी। अब जो महावीर स्वामी के द्वारा शिक्षा दिया गया वह बहुत ही सरल थी, एक आम इंसान भी उसको अच्छे से समझ सकता था। तो यहाँ हम लोग देखते हैं कि उनके द्वारा दिया गया शिक्षा क्या था। उन्होंने कहा, सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री तथा पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्होंने कहा, जो व्यक्ति, जो स्त्री, जो पुरुष सत्य जानने की चाहत रखते हैं उन्हें सर्वप्रथम क्या करना चाहिए, तो घर के सुख सुविधाओं को छोड़ देना चाहिए और घर का त्याग करना चाहिए। क्लियर। उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा, क्या कहा, उन्होंने कहा कि घर का त्याग कर उन्हें अहिंसा के नियमों को कड़ाई से पालन करना चाहिए। अब महावीर स्वामी के द्वारा अहिंसा को किस प्रकार डिफाइन किया गया उसको देखते हैं। तो उन्होंने कहा, अर्थात मतलब अहिंसा के लिए जो कहा, किसी भी जीव को न तो कष्ट देना चाहिए और न ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर स्वामी ने क्या कहा कि अहिंसा पूर्वक जीवन व्यतीत करना चाहिए और अहिंसा के अंतर्गत आता क्या है, तो किसी भी व्यक्ति को, किसी भी जीव को ना तो कष्ट देना चाहिए और ना ही उसकी हत्या करनी चाहिए। क्लियर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, महावीर ने शिक्षा प्राकृत भाषा में दी। महावीर स्वामी ने शिक्षा किस भाषा में दी, तो प्राकृत भाषा में दी। और मैंने आपको बताया था कि प्राकृत भाषा उसे कहा जाता है जिसको एक साधारण व्यक्ति भी बहुत ही आसानी से समझ सकता है। क्लियर। नेक्स्ट है, मगध में बोली जाने वाली प्राकृत भाषा मागधी कहलाती थी। जो मगध में प्राकृत भाषा बोली जाती थी उसे क्या कहा जाता था, तो उसे मागधी कहा जाता था। इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे।
नेक्स्ट है, जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायी को भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। जो जैन अनुयायी होते थे उनके लिए कंडीशन क्या था? तो उन्हें भिक्षा मांगकर अपना जीवन यापन करना होता था। आगे है, उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था तथा पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्यागना होता था। और जो पुरुष जैन अनुयायी होते थे उन्हें वस्त्र का भी त्याग करना होता था, यानी अपने जीवन के साथ किसी भी चीज को जोड़कर नहीं रखना होता था। क्लियर? और यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा हुआ है मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। यहाँ से क्वेश्चन क्या बनेगा कि जो जैन धर्म के अनुयायी होते थे वह मुख्यतः वह विशेषतः किस वर्ग के होते थे? तो आप लोग क्या आंसर करेंगे? तो व्यापारी वर्ग के लोग होते थे। क्लियर? आगे है, किसानों के लिए इन नियमों का पालन करना कठिन था क्योंकि उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। और जो किसान होते थे उनके लिए जैन धर्म अपनाना या जैन धर्म के नियम और कानूनों को पालन करना बहुत ही कठिन होता था, क्योंकि जैन धर्म में कहा क्या गया, कहा गया कि आप किसी भी जीव को ना मार सकते हैं ना ही कष्ट दे सकते हैं। लेकिन किसानों के साथ क्या है कि जब ये फसल का उत्पादन करते हैं तो उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता है। इसीलिए यहाँ पे कहा गया कि किसानों के लिए आसान नहीं था कि वे जैन धर्म अपना सके। ठीक है, महावीर तथा उनकी अनुयायियों की शिक्षा कई शताब्दी तक मौखिक रूप से रही। महावीर के द्वारा जो शिक्षा दी गई वह बहुत शताब्दियों तक मौखिक रूप से आदान प्रदान होती रही। मतलब हम जो शिक्षा प्राप्त किए आगे के वंशज को हम मौखिक रूप से उसे याद करवा दिए, वह आगे बढ़ा दिया। इसी प्रकार से उनकी शिक्षा कई शताब्दियों तक चलती रही। नेक्स्ट है, वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं लगभग 1500 वर्ष पूर्व गुजरात के वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई। और वर्तमान समय में जो जैन धर्म की शिक्षाएं हमें उपलब्ध होती हैं वह लगभग 1500 पूर्व 1500 वर्ष पूर्व गुजरात के वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। क्लियर? चलिए, एक पॉइंट मैंने नोट करके लिखा हुआ है, वह है जैन शब्द जिन शब्द से निकला है। जो जैन धर्म का जैन शब्द है वह जिन शब्द से निकला है और इस जिन शब्द का अर्थ होता है विजेता। क्लियर? जिन शब्द का अर्थ क्या होता है? विजेता। चलिए, तो यहाँ पे आपका जो जैन धर्म में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे लगभग हर एक पॉइंट्स को मैंने बता दिया। अब इसके आगे हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक क्या बताया गया है। नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है संघ। अब संघ क्या है और इसमें क्या-क्या बताया गया है, एक एक पॉइंट को अच्छे से हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। जो संघ टॉपिक है इसमें जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वह है महावीर तथा बुद्ध दोनों का मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। हमने महावीर एवं बुद्ध दोनों के बारे में पढ़ा और दोनों के बारे में हमने क्या जाना कि ये दोनों लगभग 30 वर्ष की आयु में अपने घरों का त्याग कर दिए थे और इन दोनों का मानना था कि आप सच्चे ज्ञान की प्राप्ति तभी कर सकते हैं जब आप अपने घरों के सुख सुविधाओं को छोड़ देते हैं, यानी अपने घरों का त्याग कर देते हैं। क्लियर? आगे है, ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया। कैसे लोगों के लिए? तो वैसे लोग जो सच्चे ज्ञान की प्राप्ति के लिए अपने घरों के सुख सुविधाओं का त्याग कर देते हैं, उनके लिए उन्होंने संघ नामक एक संगठन बनाया। अब यहाँ से आप लोग ध्यान में क्या रखेंगे, तो संघ है क्या? तो संघ एक संगठन है। और कैसा संगठन है? तो वैसा संगठन है जिसमें लोग अपने घरों का त्याग करके आते हैं। क्लियर? जहां घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सके, मैंने अभी आपको बता दिया। नेक्स्ट पॉइंट है, संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ से मिलते हैं। जो संघ में बौद्ध भिक्षुक रहा करते थे उनके लिए जो नियम कानून बनाए गए थे वह किस आधार पे थे? तो वह नियम और कानून विनय पिटक नामक एक ग्रंथ में मेंशन किए गए थे। क्लियर? विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में रहने के लिए स्त्री एवं पुरुषों के लिए अलग-अलग व्यवस्था थी। और विनय पिटक नामक ग्रंथ से ही हमें यह पता चलता है कि जो संघ नामक संगठन था उसमें स्त्री एवं पुरुष दोनों शामिल होते थे, लेकिन दोनों के लिए रहने की व्यवस्था अलग-अलग की गई थी। क्लियर? आगे है, संघ में रहने वाले पुरुषों तथा स्त्रियों को भिक्षु तथा भिक्षुनी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? तो जो संघ में रहने वाले पुरुष तथा स्त्री होते थे उन्हें भिक्षु या भिक्षुनी कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? तो इसलिए कहा जाता था क्योंकि ये दिन के एक निश्चित समय में शहरों तथा गांवों में जाकर भिक्षा मांगते थे। ये क्या किया करते थे? तो एक निश्चित समय था, उस निश्चित समय में यह गांवों में तथा शहरों में जाकर भिक्षा मांगा करते थे, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता था? भिक्षु तथा भिक्षुनी कहा जाता था। क्लियर? चलिए, तो संघ में इतना ही आपका दिया गया है। अब हम लोग नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है विहार। इसको इंग्लिश में कहा जाता है मोनेस्ट्रीज। अब मोनेस्ट्रीज होता क्या है इसको अच्छे से हम लोग समझते हैं और एक एक पॉइंट को समझने का प्रयास करते हैं। इसमें जो फर्स्ट पॉइंट लिखा गया है वह है जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। मैंने आपको बताया चाहे वे जैन भिक्षु हो या बौद्ध भिक्षु हो, इनका काम क्या था? तो इनका काम था एक स्थान से दूसरे स्थान पे घूमना और उपदेश देना तथा अपने विचारों का प्रसार करना। क्लियर? आगे है, जैसे जैसे समय बीतता गया भिक्षु भिक्षुनियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक अस्थायी शरण स्थलों का अनुभव किया। जैसे जैसे समय बीतता गया लोगों ने क्या अनुभव किया कि ऐसा व्यवस्था हो जहां पे अस्थायी शरण स्थल हो तथा जो उपदेश देने वाले हों वह अस्थायी रूप से एक स्थान पे निवास कर सके, ताकि उपदेश लेने वाले आसानी से उनका उपदेश उनके विचार को ग्रहण कर सके। क्लियर?
तब कई शरण स्थल बनाए गए जिन्हें विहार कहा गया। और जब ऐसा लोगों ने आभास किया, लोगों ने अनुभव किया, तो बहुत सारे शरण स्थल बनाए गए जो अस्थायी थे और उन्हीं को नाम क्या दिया गया, तो उन्हीं को विहार कहा गया। क्लियर? तो मोटे तौर पे अगर आप समझें कि विहार है क्या, तो बौद्ध भिक्षुओं के लिए एक अस्थायी शरण स्थल था। क्लियर? एक पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। जो विहार था वह कैसी भूमि पे उसका निर्माण होता था, तो जो भूमि लोगों द्वारा दान में दी जाती थी, राजा के द्वारा दान में दी जाती थी, उसी भूमि पे विहार का निर्माण होता था। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट मैंने नोट करके लिखा हुआ है और इसमें कहा गया है, एक बौद्ध ग्रंथ से ज्ञात होता है कि जिस तरह महासागरों में मिलने के बाद नदियों की पहचान समाप्त हो जाती है, ठीक उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में आते हैं तो वे अपना वर्ण, श्रेणी तथा परिवार सब त्याग देते हैं। यहाँ कहा गया है कि जिस प्रकार एक नदी महासागर में विलीन हो जाती है और वह अपना पहचान खो देती है, ठीक उसी प्रकार जब कोई व्यक्ति बौद्ध भिक्षु बनता है, बौद्ध भिक्षु की श्रेणी में प्रवेश करता है, तो वह अपने एक्चुअल श्रेणी, अपने परिवार का त्याग कर देता है। क्लियर? वही यहाँ बताया गया है। तो जो विहार था आपने अच्छे से समझ लिया होगा। अब छोटे-छोटे कुछ और टॉपिक्स बचे हुए हैं, उनको भी हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है आश्रम व्यवस्था। अब आश्रम को इंग्लिश में भी आश्रम कहा गया है, तो आश्रम व्यवस्था में हम लोग देखेंगे कि किन-किन बातों की चर्चा की गई है। <clears throat> जो इसमें फर्स्ट पॉइंट दिया गया है वह है बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म जिस समय लोकप्रिय हो रहे थे, लगभग उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया। जिस समय जिस कालखंड में बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म लोकप्रिय हो रहे थे, लगभग उसी समय ब्राह्मणों के द्वारा एक व्यवस्था की शुरुआत की गई और उसे नाम क्या दिया गया, तो उसे आश्रम व्यवस्था का नाम दिया गया। क्लियर? आप लोग इसको ध्यान में रखेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन किस प्रकार बनेगा, पूछ देगा कि आश्रम व्यवस्था की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, तो आप लोग आंसर क्या करेंगे, ब्राह्मणों के द्वारा। क्लियर? आगे है, यहाँ आश्रम शब्द का तात्पर्य जीवन के एक चरण से है। जो यहाँ आश्रम शब्द प्रयोग किया गया है उसका तात्पर्य जीवन के चरण से है। आप लोग आश्रम सुने होंगे तो फर्स्ट थॉट जो दिमाग में आया होगा वह होगा रहने का स्थान, लेकिन यहाँ एक्चुअल जो आश्रम का तात्पर्य है वह क्या है, वह जीवन के चरण से है। क्लियर? आगे है, और जो जीवन के चरण आश्रम व्यवस्था में बताए गए हैं वे कौन-कौन से हैं, उनके बारे में कहा गया ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा संन्यास नामक चार आश्रमों की व्यवस्था की गई। कितने प्रकार के आश्रम थे? तो चार प्रकार के। कौन-कौन से? ब्रह्मचर्य, दूसरा गृहस्थ, तीसरा वानप्रस्थ और चौथा संन्यास। अब इन चारों को एक-एक करके हम लोग समझने का प्रयास करते हैं।
फर्स्ट, ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य से यह अपेक्षा की जाती थी कि वे इस चरण के दौरान वे सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करेंगे। जो ब्रह्मचर्य अवस्था है उसमें आशा क्या की जाती थी, उसमें अपेक्षा क्या रखी जाती थी? तो अपेक्षा की जाती थी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य इस चरण में सादा जीवन व्यतीत करेंगे और वेदों का अध्ययन करेंगे। क्लियर? सेकेंड है गृहस्थ आश्रम। अब गृहस्थ आश्रम में क्या व्यवस्था है उसको देखते हैं। तो गृहस्थ आश्रम में विवाह कर उन्हें एक गृहस्थ के रूप में रहना होता था। गृहस्थ आश्रम में उन्हें विवाह करना होता था और एक गृहस्थ के रूप में अपना जीवन यापन करना होता था। क्लियर? दो क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। थर्ड है वानप्रस्थ। अब वानप्रस्थ में क्या कहा गया उसको हम लोग समझते हैं। वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी होती थी। क्या करना होता था? तो जंगल में जाकर वहीं रहना होता था और साधना करना होता था। क्लियर? और जो फोर्थ पॉइंट है, जो फोर्थ आश्रम व्यवस्था में चरण है, वह क्या है? अंततः उन्हें सब कुछ त्याग कर सन्यासी बन जाना था। क्लियर? अच्छे से आपने आश्रम व्यवस्था समझ लिया होगा। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वह है आश्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया। आश्रम व्यवस्था में कहा गया कि लोग अपने जीवन का कुछ हिस्सा, कुछ समय ध्यान में जरूर लगाएं। और लास्ट पॉइंट है, स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी। मतलब आश्रम व्यवस्था के अंतर्गत स्त्रियों को, महिलाओं को वेदों का अध्ययन करना अलाउड नहीं था। क्लियर? चलिए, तो यहाँ आपका आश्रम व्यवस्था समाप्त हुआ। अब एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक बचा हुआ है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। इसके बाद आपका चैप-, चैप्टर समाप्त हो जाएगा। आपके इस चैप्टर का अंतिम जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है अन्यत्र। मैंने आपको बताया था कि आपके हर चैप्टर के अंत में अन्यत्र दिया गया है और अन्यत्र में चर्चा किस बात की की गई है, तो अन्यत्र में बताया गया है कि जिस समय हम अपने उपमहाद्वीप के बारे में बात करते हैं उसी समय दुनिया के अन्य क्षेत्रों में किस प्रकार की घटनाएं घटित हो रही थी उसी के बारे में अन्यत्र में बताने का प्रयास किया गया है। तो चलिए देखते हैं इस चैप्टर के अन्यत्र में किस स्थान की चर्चा की गई है। फर्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है, जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे। मतलब ईरान के बारे में चर्चा किया गया है और कहा गया है जरथुस्त्र नामक एक पैगंबर थे जो कहाँ से बिलोंग करते थे, ईरान से करते थे। नेक्स्ट है, इनकी शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है और इनके द्वारा जो शिक्षा दी गई उन शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। चलिए नेक्स्ट, जेंद अवेस्ता की भाषा तथा रीति रिवाज वेदों से मिलती जुलती है, इसको भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है, जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र, सूत्र है सद्विचार, सद्वचन तथा सदकार्य। ठीक है। नेक्स्ट, 1000 से अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा। इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाएगा। क्वेश्चन किस प्रकार का आएगा कि जो जरथुस्त्रवाद धर्म था वह किस स्थान से बिलोंग करता था, तो आप लोग आंसर क्या करेंगे, ईरान से। क्लियर।
और लास्ट पॉइंट है, कुछ जरथुस्त्रवादी ईरान से आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए, वे लोग ही आज के पारसियों के पूर्वज हैं। मतलब जो हमारे देश में पारसी हैं उनके पूर्वज कौन हैं? तो यही जरथुस्त्रवादी हैं, जो कि ईरान से आकर महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय प्रदेशों में बस गए थे। क्लियर? चलिए, तो यहाँ आपका अन्यत्र समाप्त हुआ और आपका चैप्टर भी समाप्त हुआ। हर एक पॉइंट को मैंने डील कर दिया, एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे से, बहुत बारीकी तरीके से समझाने का प्रयास किया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।